मुंबई पुलिस पासपोर्ट पर रिलीजन देखकर गोली नहीं चलाती, क्रिमिनल रिकॉर्ड देखकर ठोकती है।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे इंडिया की दो बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें prabhas की फिल्म साहो और Akshay Kumar की फिल्म sooryavanshi शामिल है। और आपको बताएंगे इन दोनों फिल्मों का ग्यारह दिनों का टोटल box office collection कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी अपने ग्यारहवें दिन बॉक्स ऑफिस पर बाजी और कौन बना बॉक्स ऑफिस और इंडिया का सबसे बड़ा सुपरस्टार। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले बात कर लेते हैं prabhas की फिल्म साहो के बारे में। आपको बता दें साहो फिल्म में आपको prabhas के साथ Bollywood actor Shraddha Kapoor lead role में दिखाई दी थी। वहीं इस फिल्म का बजट था तीन सौ पचास करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स से मिक्स रिव्यू मिला, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म का कलेक्शन काफी कम रहेगा। लेकिन फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा धमाका करते हुए उननब्बे करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। इसी के साथ यह फिल्म अपने पहले हफ्ते भी बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा धमाका करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते दो सौ पैंसठ करोड़ पैंसठ लाख रुपए कमाए। लेकिन अगर फिल्म के ग्यारहवें दिन के कलेक्शन की बात करें तो साहो फिल्म ने अपने ग्यारहवें दिन बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ पंचानवे लाख रुपए के आसपास कमाई की, जिस वजह से साहो फिल्म का ग्यारह दिनों का total Indian box office collection दो सौ तिरानवे करोड़ साठ लाख रुपए से ज्यादा रहा, जिस वजह से यह फिल्म अपने ग्यारह दिनों में दो सौ नब्बे करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करने में कामयाब रही। लेकिन अगर इस फिल्म से Akshay Kumar की फिल्म sooryavanshi का कंपेयर करें तो sooryavanshi फिल्म का बजट एक सौ पचास करोड़ रुपए से ज्यादा था। वहीं इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और काफी अच्छी स्टोरी लाइन होने की वजह से इस फिल्म को फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म के कलेक्शन में भी काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। और फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर छब्बीस करोड़ उनतीस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। लेकिन इस फिल्म का पहले हफ्ते का कलेक्शन भी काफी धमाकेदार रहा और यह फिल्म भी अपने पहले हफ्ते अपने बजट से लगभग अस्सी परसेंट की रिकवरी करने में कामयाब रही। और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते एक सौ बीस करोड़ उनतीस लाख रुपए कमाए। लेकिन अगर फिल्म के ग्यारहवें दिन यानी आज के कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म का अभी तक दस दिनों का box office collection सामने आया और फिल्म ने अपने दसवें दिन बॉक्स ऑफिस पर सात करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए के आसपास कमाई की, जिससे इस फिल्म का दस दिनों का टोटल box office collection एक सौ इकतालीस करोड़ पैंसठ लाख रुपए से ज्यादा रहा। तो दोस्तों आज के box office collection के मामले में तो Akshay Kumar की फिल्म sooryavanshi का कलेक्शन रहा ज्यादा, लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में prabhas की फिल्म साहो ने मारी बाजी, जिस वजह से prabhas बने इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार। लेकिन अगर आपने इन दोनों फिल्मों को देखा है तो आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे इंडिया की सबसे बड़ी हिट फिल्म और सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म, Akshay Kumar की फिल्म sooryavanshi को या prabhas की फिल्म साहो को? और आप इन दोनों सुपरस्टार में से कौन से स्टार के सबसे बड़े फैन है, prabhas के या फिर Akshay Kumar के? आपकी राय नीचे कमेंट कर जरूर बताएं और हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट बोनस के box office collection की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले।